केंद्र सरकार की ओर से संचालित की जारही प्रधान मंत्री आवास योजना जरुत मंदों के लिए वरदान साबित हो रही है विशेश तोर पर ऐसे गरीब असहाय व्यक्ति जिनके पास अपना पक्का मकान नहीं था और निर्धनता के कारण अपना घर बनाने में असमर्थ थे वे लोग अब योजना के जरिये खुद का आशियाना बना रही है पेश है प्रधान मंत्री आवास योजना पर नागौर से हमारी विशेश रिपोर्ट रोटी, कपड़ा और मकान ये हर व्यक्ति की मुल्भुत आफशक्ता होती है हर व्यक्ति का सपना होता है कि उसका अपना एक पक्का मकान हो जिसमें वह अपने परिजनों के साथ जीवन वैतीत कर सके लेकिन आर्थिक इस्तती खराब होने की चलते सभी का ये सपना साकार नहीं हो पाता गरीब और असहाई लोगों के सपने को सच करने के लिए ही सरकार की और से प्रधानमंत्री आवास योजना चलाई जा रही है अब तक लाखों लोगों को इस योजना का लाव दिया जा चुका है प्रधानमंती आवास योजना ग्रामेंड शेत्रों के साथ साथ शेहरी शेत्र के लोगों के लिए भी संजीवनी साबित हो रही है योजना से जोड़कर जिन पात्र लोगों के आवास बन रहे हैं उन लाभार्तियों ने प्रधानमंती नरिन्रमोधी और उनकी सरकार को धन्यवाद दिया प्रधानमंती आवास योजना के साथ ही सरकार द्वारा चलाई गई कई योजनाओं का लाप भी आमजन को मिल रहा है टीवी में परदान मंत्री आवाशी ओजना के बारे में कोई चल रहा था तो मैंने देखा कि हम भी कुछ कर सकते हैं तो हमने आगर परिसेत में जानकारी ली तो उन्हें ने बोला कि वही ऐसा ऐसा करके फारम बढ़ना है आपको अधिकारी आएंगे जो भी आएंगे मौका मादन के तहरत तhrging lotta हो जाएगा और आपकी जो भी साहत होगी परदान मंत्री आवाशी ओजना के तायत हो जाएगी और में तो मोधी जी की पर दान मंत्री आवाशी ओजना के तायत आइट जिन भी करीबों की मकान नहीं उनके आर्थिक स्रूप किया दा है प्रधानमंती नरेंडर मोधी की ये योजना अब धरातल पर साकार होती हुई दिखाई दे रही है ब्यूरो रिपोर्ट दूरदर्शन समाचार जैपूर